begumganj Sultanganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। किसानों की प्राकृतिक आपदा से फसलें हुई बर्बाद। विधायक देवेंद्र पटेल के नेतृत्व में किसानों ने किया धरना प्रदर्शन। राज्यपाल के नाम तहसीलदार को सौंपा ज्ञापन। शीघ्र सर्वे कराकर मुआवजा दिलाने की की मांग। रायसेन जिले के सुल्तानगंज तहसील क्षेत्र में किसानों की दलहनी फसलें मसूर, चना, तुअर, तेवड़ा, मटर आदि प्राकृतिक प्रकोप से खराब हो चुकी हैं। किसान लगातार मुआवजे की मांग कर रहे हैं। इसे लेकर सिलवानी विधायक देवेंद्र पटेल क्षेत्र के किसान और ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के तत्वाधान में सुल्तानगंज बस स्टैंड पर धरना प्रदर्शन कर आम सभा को संबोधित करते हुए विधायक देवेंद्र पटेल ने भाजपा सरकार पर निशाना साधा। धरना स्थल से विधायक देवेंद्र पटेल किसान एवं कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ नारेबाजी करते हुए तहसील कार्यालय पहुंचे। उसके बाद तहसीलदार दिलीप कुमार द्विवेदी को राज्यपाल मंगू भाई पटेल के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में मांग की गई है प्राकृतिक आपदा के कारण किसानों की फसलें नष्ट हुई हैं, जिसका शीघ्र से शीघ्र सर्वे कराया जाए एवं फसलों का मुआवजा शीघ्र दिया जाए। यदि आठ दिन के अंदर शासन प्रशासन द्वारा कोई भी कार्रवाई नहीं की जाती है तो हम किसान के साथ उग्र आंदोलन करेंगे। विधायक देवेंद्र पटेल ने कहा, किसानों की प्राकृतिक आपदा से फसलें हुई हैं नष्ट। रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।